दिल्ली में CBI ने डिप्टिसीय मनीश शिशोदिया के घर समें 21 जगों पर छाप बिमारी की है माने जा रहा है कि ये छाप बिमारी शराब पॉलिसी को लेकर हुई है उप्राजिपार विजय कुमार सकसेना ने पिछले दिनों दिल्ली सरकार की नई आपकारी निती लागों किये गई थी जिसके मताबिक दिल्ली को 32 जोन में बैटा गया था इन में 849 लाइसेंस आवंटित किये गए थे इन 32 जोन में हर एक जोन में 27-27 शराब की दुकान खुल रही थी दिल्ली में अभी तक 7 फिसदी दुकाने सरकारी और 40 फिसदी नेजी हातों में थी लेकिन इस नीती के बाद 100 फिसदी दुकाने नीजी हातों में चली गई थी नई आपकानी नीती के मताबिक शराब की विक्री से जुड़े नियम अब इस प्रकार थे दिल्ली में शराब पीने की कानूनी उम्र सीमा को घटा दिया गया था इस नीती के अनुसार उम्र 25 साल से घटा कर 21 साल कर दी गई थी अंतरराश्टिय एरपोर्ट पर ऑपरेटिट इंडिपेंडन्स शॉप और होटल पर 24 घंटेश शराब की बिक्री हो रही थी पहले की तुलना में शराब को दुकानों की दूरी कम कर दी गई थी इस नीती के तहर शराब की दुकान कम सकम 500 वर्ग फीट में खुल रही थी पहले दिकान सरकारी दुकाने देर सो वर्ग फीट में थी जिनका काउंटर सड़क की तरफ होता था दुकान का कोई काउंटर सड़क की तरफ नहीं था लाइसेंस धारक मॉबाइल एप यब वेबसाइट के माधिम से ओर्डर लेकर शराब की होम डिलीवरी कर रहे थे किसी चात्रवास, कार्वियाले या संस्थान में शराब की डिलीवरी करने की इजाज़त नहीं थी दुकानों में व्यवस्था की गई थी